दोस्तो, मारियाना ट्रेंच हमारी धर्ती का सबसे गहरा गटा है यह हमारी धर्ती के जमीन में नहीं, बलकि समुद्र के अंदर स्थित है दोस्तो, यह गटा इतना गहरा है कि यहां किस सतह तक आज तक कोई भी नहीं पहुँच पाया है क्योंकि यहां पर ताप पान इतना जादा होता है और ताप भी इतना जादा होता है कि यहां तक कोई भी पंडू भी या कोई भी बोट नहीं पहुंच पाती है तो दोस्तो जानेंगे सी मारियाना ट्रेंच के बारे में इसो वीडियो लाइक नहीं किये तो पहले लाइक कर दो यार तो दोस्तो मारियाना ट्रेंच धरती की सबसे घहरी जगाए वहाँ समुद्र 10,898 मीटर से लेकर 10,916 मीटर तक घहरा है यानि करीब 11 किलो मेटर तक की घहराई है अभी तक करीब 1000 लोग सबसे उंची परवस्टिंग खला माउंट एवरेस्ट की चड़ाई कर चुकें तो इसकी तुलना में महस्तीन ही व्यक्ति सबसे घहरी खाई यानि मारियाना ट्रेंच तक जा सकें दोस्तो यदि तोलना करें माउंट एवरेस्ट की समुद्री सतह से 8848 मीटर की उंचाई पर स्थित माउंट एवरेस्ट है जबकि मारियाना ट्रेंच समुद्र सतह से लगभग 10916 मीटर तक है यानि माउंट एवरेस्ट से लगभग 2068 मीटर तक जादा घहरा है दोस्तो यूएस के रिटार्ड लेफटेनेंट डॉन वॉल्श और उनके स्विश सहकर्मी तिवंग जैक श्पिकार्ट सन 1960 में एक पंडूबी में करीब 10,790 मिटर तक गहरे ही तक गए थे दोस्तो साल 2012 में कनाडाई फिलमेकर जैम्स कैमरन एक पंडूबी में सोलो ट्रिप पर इस खाई तक पहुँचने के लिए 10,890 मिटर तक नीचे गए थे उन्हें इस पंडूबी को बनाने में साथ साल लगे थे दोस्तो मारे ना ट्रेंच इतना गहरा है कि सूर की रोशनी भी वहां तक नहीं पहुच पाती है दोस्तो प्रशांत महसागर और पूर्वी और पश्चमी किनारों पर खाईयों किश्री खला मिलती है दोस्तो गहरे समंदर की इस अंजान दुनिया में पहली बार कदम रखा था और इस नग्रॉफ जैक पीका और लेफटनेंट डॉन वॉल्श ने 23 जनवरी 1960 को टेरियस्टा नाम की समर्विलस की खिर्की से बाहर जांकते हुए दोनों ऐसे नजारों के गावावने जो पहले किसी ने नहीं देखे हुए थे दोस्तों उनके अनवब को बता जानने में बेताब दुनिया के मन में सबसे बड़ा सवाल था कि क्या इतनी गहराई और ठंडे पानी और भयानक दबाव में जीवन की समभावना है या नहीं है अलांके मरिन बायोजिस्ट का दावा है कि इतने दबाव में मचलियों का होना नामुंकिन है और पीका जैक्स ने जो देखा वो कुछ और रहा होगा लेकिन अमेरिकी नौसेना ने इसे अनुभवी अबसरों ने साफ साफ कहा कि जब तक कि वेगानिक उने गलत सावे नहीं कर देती वह मानते रहेंगी कि उन्होंने जो देखा वो एक मचली ही थी दोस्तों कई साइटिस्टों का मानना है कि इस मार्यान ट्रेंच मेरा हस्य मेरी शार्क यानि मेगलेड डॉन भी रह सकती है क्योंकि कुद्रत की कोई ऐसे अद्बूत चीज़ जब सामने आती है तो उसकी कहानिया भी बनती है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और मैं मिलता हम आपको एक नई वीडियो के सब्सक्राइब